नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsPlus21 में। मैं हूं आपके साथ अंजलि। चलिए शुरुआत करते हैं BACK TO BACK खबरों की ओर। छत्तीसगढ़ विधानसभा में आज गृह, जेल, पंचायत और ग्रामीण विकास, तकनीकी शिक्षा एवं रोजगार, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग की अनुदान मांगे पारित की गई है। उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा के अनुदान मांगों की चर्चा में कहा गया कि पिछले पांच वर्षों में पुलिस विभाग का मनोबल गिरा हुआ है। हमारी सरकार ने पुलिस और अहम जनता के बीच संवाद को बढ़ाने की पहल की है। साथ ही अपराधियों में पुलिस का खौफ कायम करने की दिशा में भी काम किया है। उप मुख्यमंत्री शर्मा ने इस मौके पर पूरे प्रदेश में डायल 112 की सेवाएं शुरू करने, प्रदेश के सभी 11,000 से अधिक पंचायतों को महिला सदन और अमृत सरोवर निर्माण की घोषणा की है। उन्होंने बालोद जिले के ग्राम चीचा के मृतक तोरण साहू के परिजन को 5 लाख रुपए देने के साथ ही बिलासपुर में नए फायर स्टेशन की स्थापना की घोषणा की है। वहीं विद्यार्थी जीवन में अनुशासन जरूरी है। अनुशासन से ही हमें जिंदगी में सफलता की राह मिलती है। जब हम लक्ष्य तय करते हैं तो अनुशासन ही हमें उन लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करता है। यह बात उच्च शिक्षा मंत्री बृजमोहन ने आज शासकीय नागार्जुन स्नातकोत्तर विज्ञान विद्यालय के वार्षिक स्नेह सम्मेलन में कही। कार्यक्रम में उच्च शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि अनुशासन हमें समय का सदुपयोग करने में मदद करता है। जब हम अनुशासित होते हैं तो हम अपना समय जरूरी कामों में लगाते हैं, व्यर्थ की गतिविधियों में समय बर्बाद नहीं करते हैं। अनुशासन हमारी एकाग्रता को बढ़ाने में मदद करता है। जब हम अनुशासित होते हैं तो हम अपने काम पर ध्यान केंद्रित कर पाते हैं और आसानी से विचलित नहीं होते। वहीं मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने रायपुर के साइंस कॉलेज ग्राउंड में आज क्षेत्रीय सरस मेला का दीप प्रज्वलित कर शुभारंभ किया। इस मेले का आयोजन 28 फरवरी तक किया जाएगा। सरस मेले में छत्तीसगढ़ के समस्त जिलों में कुल 133 महिला स्व सहायता समूह शामिल हुए। इसके साथ ही असम, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, झारखंड तथा बिहार से आए हुए महिला स्व सहायता समूहों द्वारा भी अपने उत्पादों के स्टॉल लगाए गए। मेले में आए लोगों को राज्य और अन्य प्रदेशों द्वारा मिलकर सरस मेले में कुल 112 स्टॉल के जरिए उत्पादों की जानकारी मिल रही है। वहीं कानपुर में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर जगह-जगह होर्डिंग, बैनर, पोस्टर लगाए गए हैं। इस बीच एक होर्डिंग सबका ध्यान अपनी ओर खींच रही है, क्योंकि इस होर्डिंग में राहुल गांधी को भगवान श्री कृष्ण और अजय राय को अर्जुन के रूप में दर्शाया गया है। अजय राय यूपी कांग्रेस के अध्यक्ष हैं। बता दें कि राहुल गांधी आज 21 फरवरी अपनी न्याय यात्रा को लेकर कानपुर पहुंचे हैं। वह उन्नाव के रास्ते शहर में प्रवेश करेंगे। ऐसे में कानपुर उन्नाव बॉर्डर पर हजारों की संख्या में कांग्रेसी उनके स्वागत के लिए खड़े हैं। पूरा शहर बैनर पोस्टर में पट गया है। वहीं घंटाघाट चौराहे पर उनकी सभा होनी है। इस बीच एक होर्डिंग लोगों का ध्यान अपनी ओर खींच रही है। वहीं एंटरटेनमेंट की दुनिया में एक बार फिर से सन्नाटा छा गया है। दरअसल रेडियो की दुनिया में आवाज के जादूगर कहे जाने वाले दिग्गज रेडियो प्रेजेंटर अमीन सयानी का निधन हो गया है। 91 साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांसें ली। उनके निधन की खबर को उनके बेटे रजील सयानी ने कंफर्म किया है। अमीन सयानी की मौत से उनके बेटे रजील सयानी गहरे सदमे में हैं। मीडिया संग बातचीत में उन्होंने पिता की मौत के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अमीन सयानी को बीते दिन हार्ट अटैक आया था।
जिसके बाद उन्हें तुरंत ही एचएन रिलायंस हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन रास्ते में ही अमीन सयानी ने दम तोड़ दिया। टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली के घर पर किलकारी गूंजी है। उनकी पत्नी और बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा ने बेटे को जन्म दिया है। किंग कोहली एक बार फिर से पिता बन गए। इस बात की जानकारी पूर्व कप्तान ने मंगलवार को अपने Social Media के जरिए दी है। बल्लेबाज विराट कोहली ने अपने इंस्टा हैंडल से बताया कि 15 फरवरी को उनकी पत्नी ने बेटे को जन्म दिया है, जिसका नाम आकाय रखा गया है। विराट ने इस पोस्ट में लिखा, हमें यह बताते हुए अत्यधिक खुशी हो रही है कि 15 फरवरी को हमने अपने बेटे आकाय और वामिका के छोटे भाई का इस दुनिया में स्वागत किया। हमने अपने जीवन के इस खूबसूरत समय को आपके साथ आपके साथ शेयर किया है और आपसे आशीर्वाद और शुभकामनाएं चाहते हैं। हम आपसे अनुरोध करते हैं कि हमारी प्राइवेसी का सम्मान करें। पूर्व भारतीय कप्तान की इस पोस्ट पर बधाइयों का तांता लग गया है। क्रिकेट जगत के तमाम दिग्गजों ने कमेंट कर उन्हें शुभकामनाएं देना शुरू कर दिया है। एलन मस्क ने मानव इतिहास का सबसे बड़ा कारनामा करके दिखाया है। हाल ही में न्यूरालिंक ने एक इंसानी दिमाग में चिप को इम्प्लांट किया था, जिसकी जानकारी खुद एलन मस्क ने दी थी। अब लेटेस्ट जानकारी में पता चला है कि चिप इम्प्लांट किए गए व्यक्ति ने बिना छुए कंप्यूटर माउस को कंट्रोल करके दिखाया है। यह जानकारी मीडिया रिपोर्ट से मिली है। दरअसल रॉयटर्स की रिपोर्ट्स के मुताबिक Social Media प्लेटफॉर्म पर हुए स्पेस इवेंट के दौरान एलन मस्क ने इस जानकारी को शेयर किया। उन्होंने बताया कि प्रोग्राम अच्छा रहा और मरीज पूरी तरह से रिकवर हो गया है, इसमें उसे कोई नुकसान नहीं हुआ। मरीज ने सिर्फ सोचने से ही माउस को कंट्रोल करके दिखाया, जिसके बाद कर्सर स्क्रीन पर एक साइड से दूसरी साइड मूव हुआ। वहीं बॉलीवुड एक्ट्रेस यामी गौतम और प्रियमणि साथ मिलकर फिल्म आर्टिकल 370 में नजर आने वाली है। इस फिल्म की कहानी कश्मीर में लगे आर्टिकल 370 को हटाने पर आधारित है। फिल्म में यामी गौतम एक खुफिया अधिकारी के रोल में नजर आने वाली है। फिल्म को लेकर अब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अपना रिएक्शन दिया है। जम्मू कश्मीर में एक सभा को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि मैंने सुना है कि अभी इस हफ्ते 370 पर फिल्म आ रही है। अच्छी बात है, लोगों को सही जानकारी मिल जाएगी। मोदी के इस वीडियो को एक्ट्रेस यामी गौतम ने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है। यामी गौतम ने लिखा, प्रधानमंत्री मोदी को हमारी फिल्म के बारे में बात करते देखना गर्व की बात है। मैं और मेरी फिल्म उम्मीद करते हैं कि हम उनकी उम्मीद पर खरे उतरेंगे। तो ऐसी तमाम जानकारियों से लगातार अपडेट रहने के लिए देखते रहिए NewsPlus21, आपके हक की बात।